हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, हम कंपनी लॉ का चैप्टर डिस्कस कर रहे थे, dividend Accounts and Audit. हम ऑलमोस्ट सभी टॉपिक्स कर चुके हैं, Accounts, dividend, profits, divisible profits, real profits और इन सबसे रिलेटेड ऑडिटर को क्या-क्या एक्शंस परफॉर्म करने हैं, ये सब हम स्टडी कर चुके हैं। फिर उसके बाद हमने अनपेड या अनक्लेम्ड dividend के बारे में डिस्कस किया। ऑडिटर को ये भी चेक करना है कि किसी कंपनी ने dividend अगर पे नहीं किया या किसी dividend को क्लेम नहीं किया गया तो ऐसे dividend को सेवन इयर्स के बाद केंद्र सरकार की अनुमति से एक पर्टिकुलर अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और कंपनी की लायबिलिटी है कि ऐसे अमाउंट को बाद में पे किया जा सकता है। ठीक है, तो अब हम पढ़ेंगे Interim Dividend. इंटेरिम यानी कि बीच में, मध्य या अंतरिम, और dividend आपको पता ही है लाभांश। तो लाभांश कौन डिक्लेयर करता है? अब तक हमने पढ़ा हुआ है कि कंपनी से रिलेटेड सारे काम डायरेक्टर्स करते हैं, तो dividend डिक्लेयर करने का राइट भी डायरेक्टर्स के पास है। Interim Dividend किस टाइम डिक्लेयर किया जाता है? Interim Dividend फाइनेंशियल ईयर के मिड में या बीच में कभी भी, यानी कि ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर कभी भी किसी कंपनी के डायरेक्टर्स इस तरह के dividend की डिक्लेयर की घोषणा, अ, को डिक्लेयर कर सकते हैं, घोषित कर सकते हैं। इस तरह का dividend तभी, अ, किन सिचुएशंस में घोषित किया जाएगा जब कंपनी के पास बहुत सारे प्रॉफिट्स हैं, जिसको हम कहते हैं सुपर नॉर्मल प्रॉफिट्स। बच्चे, हमने लास्ट जो लेक्चर्स किए थे उसमें हमने कुछ रूल्स पढ़े थे, 85 टू I think 94 कुछ रूल्स पढ़े थे। तो बच्चे, अ, यहाँ पे हम बात करेंगे कि जब कंपनी के पास एक्सेस में प्रॉफिट है तो कोई कंपनी उस साल Interim Dividend को भी डिक्लेयर कर सकती है। इस तरह के dividend को डिक्लेयर करने के लिए कंपनी को स्पेसिफिकली एनुअल जनरल मीटिंग का वेट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। और अगर कोई कंपनी Interim Dividend डिक्लेयर ना करके बल्कि, अ, फाइनल या नॉर्मल dividend डिक्लेयर कर रही है तो ऐसा कंपनी अपनी साधारण सभा में ही कर सकती है। अब बात आती है Interim Dividend की। तो Interim Dividend कब डिक्लेयर किया जाएगा? दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में किसी भी टाइम। जैसे मान लीजिए इस वर्ष की अभी आपने करानी है, पिछले वर्ष की हो चुकी है, तो आप किसी भी टाइम, अ, इस साल की एनुअल जनरल मीटिंग होने से पहले कभी भी Interim Dividend को डिक्लेयर कर सकते हो। यूजुअली क्या होता है कि किसी कंपनी के आर्टिकल्स डायरेक्टर्स को जो जो करने का राइट प्रोवाइड करते हैं डायरेक्टर्स वही कर सकते हैं। तो यहाँ पे Interim Dividend को डिक्लेयर करने का राइट भी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में डायरेक्टर्स को दिया गया होता है। रूल 86 कहता है, किसका रूल 86? टेबल ए का।
हमने स्टैट्यूटरी प्रोविजंस किए थे, उसमें हमने पढ़ा था एक तो स्टैट्यूटरी प्रोविजंस और दूसरा हमने किया था टेबल ए के प्रोविजंस। तो ये टेबल ए के प्रोविज़न थे। रूल 86 कहता है कि कोई भी कंपनी के, अ, कोई भी कंपनी के डायरेक्टर्स Interim Dividend सिर्फ और सिर्फ तभी डिक्लेयर कर सकते हैं जब उस कंपनी के पास सफिशिएंट प्रॉफिट्स होने की एक्सपेक्टेशन होती है। जब आप एक बार dividend को यानी Interim Dividend को जब एक बार डिक्लेयर कर चुके हो तो ऐसे dividend के बाद, यानी कि एक बार तो आपने इंटरिम डिक्लेयर कर दिया, उसके बाद जब कंपनी की एजीएम हुई तो उसमें आपने अप्रूव करा के जो dividend डिक्लेयर किया उसको हम फाइनल dividend कहेंगे। तो यानी कि दो तरह के dividend की बात आ गई। फर्स्ट इंटरिम वाला जो ड्यूरिंग the financial year कभी भी हम घोषित कर सकते हैं। अब घोषित करने की बात मैंने की है, यानी डिक्लेयर किया, मैंने पे करने की बात नहीं की। It means company अगर Interim Dividend को डिक्लेयर कर देती है तो कंपनी के ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है कि वो उसको पे करे भी करे, क्योंकि कंपनी बाद में भी डिनाई कर सकती है। अब आप सोचेंगे डिनाई क्यों करेगी कंपनी, मना क्यों करेगी? क्योंकि during the financial year company ने सिर्फ एक्सपेक्ट किया कि प्रॉफिट होंगे, ज़्यादा प्रॉफिट होंगे, तो इसलिए हम इंटरिम को डिक्लेयर कर रहे हैं। लेकिन अगर कंपनी को फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट होने तक लॉसेज हो जाते हैं तो उन लॉस की कंडीशन में कंपनी के डायरेक्टर्स डिक्लेयर किए गए Interim Dividend को पे नहीं करेंगे, वो मना कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, I hope ये, अ, पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे। अब जब भी आपने दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में dividend डिक्लेयर किया, during the financial year declare किया, तो उसको हमने कहा Interim Dividend, और एजीएम में जो डिक्लेयर किया तो इंटरिम को तो आपने साइड में रख दिया, उसके अलावा जो आपने एजीएम में डिक्लेयर किया that would be your final dividend. Procedure क्या है? जब आपने Interim Dividend की डिक्लेरेशन करनी है तो मैंने आपसे बताया कि शेयर होल्डर्स की मीटिंग की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, डायरेक्टर्स को इसके लिए सिर्फ एक प्रस्ताव पास करना है। ये प्रस्ताव पास करेंगे कि वो इसी साल के प्रॉफिट्स में से Interim Dividend को डिक्लेयर कर रहे हैं। क-, इसके लिए कंपनी के फाइनल Accounts को प्रिपेयर किया जाएगा, प्रॉफिट्स को एस्टिमेट किया जाएगा। जब Accounts प्रिपेयर हो जाएँगे तो डि-, अ, इस तरह के Interim Dividend को तभी डिक्लेयर किया जाएगा, अ, जैसा कंपनी के लिए प्रॉपर हो, और उसी तरह से हम डिक्लेयर करेंगे जैसा कंपनी फाइनल dividend के लिए करती है। इसके लिए कुछ प्रावधान बनाए गए हैं, स्टैट्यूटरी Provisions या लॉ रिगार्डिंग Interim Dividend। अब देखो रूल्स की जब बात आती है तो हमेशा आपने सबसे पहले क्या लिखना है, आर्टिकल्स, क्योंकि किसी कंपनी को चलाने के लिए नियम कंपनी के आर्टिकल्स डिफाइन करते हैं। अगर आप आर्टिकल्स फॉलो नहीं कर रहे हो तो टेबल ए फॉलो हो जाती है, ठीक है, जो कि कंपनीज एक्ट में बनी बनाई है। आप एज it is उस टेबल को यूज़ कर लेते हो जहाँ पे आपके आर्टिकल साइलेंट है, या फिर हर कंपनी अपने ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए अपने आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन को बनाती है। तो अब जब Interim Dividend कोई कंपनी डिक्लेयर करना चाहती है तो प्रोविज़न क्या, सबसे पहले आर्टिकल्स को स्टडी करना है।
कंपनी के आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन ने डायरेक्टर्स को ऑथराइज़ किया हो कि आप ऐसे dividend को डिक्लेयर कर सकते हो। रूल 86 ऑफ टेबल ए क्या कहता है, तभी अप्लाई होता है जब आर्टिकल्स में अलाउड है तो, ठीक है। आप तभी एप्लीकेबल करते हो if the provision of 86, rule 86 of table A are applicable to the company. जब एप्लीकेबल होते हैं तो ही किसी कंपनी के डायरेक्टर्स के पास अथॉरिटी है कि वो Interim Dividend को डिक्लेयर कर सकते हैं। अगर ऐसा आर्टिकल्स में नहीं लिखा हुआ, टेबल ए में रूल 86 दिया हुआ है कि कंपनी के पास सुपर नॉर्मल प्रॉफिट है किसी साल में, तो वो Interim Dividend दे सकते हैं। अब बात आती है 86 में तो लिखा हुआ है, टेबल ए में लिखा हुआ है, आर्टिकल्स में नहीं है, तो कंपनी ऑल्ट्रेशन कर लेगी, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, alterations in articles of association. ठीक है, I repeat, company के पास अगर किसी वर्ष ज़्यादा प्रॉफिट है तो कंपनी के आर्टिकल्स में या तो यूजुअली ऐसा लिखा होता है, और अगर नहीं लिखा कंपनी ने तो टेबल ए में इसके लिए लिखा गया है रूल 86। अगर कंपनी ने नहीं लिखा तो रूल 86 को फॉलो करते हुए कोई कंपनी ज़्यादा प्रॉफिट्स के केस में अपने आर्टिकल्स को अमेंड करके, अपने आर्टिकल्स में ऑल्ट्रेशंस करके प्रस्ताव पास करेगी, ऑल्ट्रेशन करेगी और सुपर नॉर्मल प्रॉफिट के केस में Interim Dividend को डिक्लेयर कर सकती है। सेकेंड पॉइंट, कंपनी के प्रॉफिट्स को ध्यान में रखते हुए ही किसी कंपनी के डायरेक्टर्स Interim Dividend को पे कर सकते हैं। तीसरा, इसके लिए एनुअल जनरल मीटिंग में कंफर्मेशन लेने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। जब आपने एक बार Interim Dividend डिक्लेयर कर दिया तो उसको किसी भी टाइम कैंसिल भी किया जा सकता है। कब? डिक्लेयर करने के बाद और पेमेंट करने से पहले। उसके बाद Interim Dividend के लिए ऑडिटर से भी सलाह मांगी जाती है, एडवाइस ऑफ ऑडिटर। अब डायरेक्टर्स कई बार क्या करते हैं कि Interim Dividend की घोषणा करने के लिए ऑडिटर के से परामर्श ले लेते हैं, उसकी सलाह ले लेते हैं। तो लेकिन इसके बारे में सलाह देना तो एक टफ टास्क है। किस लिए है? क्योंकि कंपनी के अभी आपको एक्चुअल प्रॉफिट्स का नहीं पता, रियल प्रॉफिट्स का नहीं पता, सिर्फ आप एस्टिमेट लगाएँगे। तो ऑडिटर जब Interim Dividend से रिलेटेड कोई सलाह किसी डायरेक्टर को, किसी कंपनी के डायरेक्टर्स को देगा तो उन्हें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना है। वो क्या ध्यान में रखना है? पहला, ऑडिटर सबसे पहले उस कंपनी के आर्टिकल्स को पढ़ेगा, ठीक है, कि कंपनी के आर्टिकल्स में ऐसा है या नहीं है। अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, ठीक है। फिर देखा जाएगा रूल 86 इसके ऊपर अप्लाई होता है कि नहीं होता है कंपनी के ऊपर। सेकेंड पॉइंट, सपोज कीजिए बच्चे फर्स्ट पॉइंट में कि रूल 86 ने कह दिया सुपर नॉर्मल प्रॉफिट्स हैं तो आप Interim Dividend दे दीजिए, ठीक है। तो ये तो तभी अप्लाई होगा ना जब कंपनी के पास सुपर नॉर्मल प्रॉफिट है, आर्टिकल्स में नहीं लिखा था, भूल गए थे लिखना। अब अगर किसी कंपनी के पास नॉर्मल प्रॉफिट्स मान लीजिए उनके हर साल सिर्फ 10 लाख के प्रॉफिट होते हैं, इस साल 10 लाख ट्वेंटी थाउजेंड हो गया, तो सिर्फ 20,000 एक्सीड करने से कोई कंपनी Interim Dividend पे करने की कंडीशन में नहीं होती। ऑडिटर को सलाह देने से पहले ये सब चेक करना ज़रूरी है। Second, determination of profits.
ऑडिटर जब सलाह देगा तो उसको पहले ये भी चेक करना है कि कंपनी के प्रॉफिट्स जो एस्टिमेट लगाए हैं डायरेक्टर्स ने, क्या वो सही है कि नहीं है। कंपनी के फाइनल Accounts को बनाया जाएगा, उनसे वो चेक करेगा। अगर कंपनी का बिजनेस इस नेचर का है कि नेट प्रॉफिट और सेल्स का रेशो हर साल सेम रहता है, उस केस में आपको फाइनल Accounts बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तीसरा, एस्टिमेशन ऑफ फ्यूचर प्रॉफिट्स। जब भी ऑडिटर सलाह देगा तो उसे फ्यूचर प्रॉफिट्स को भी ध्यान में रखना है, क्योंकि बचे हुए फाइनेंशियल ईयर में अगर आप अभी तो dividend डिक्लेयर कर देते हो, पे भी कर देते हो, लेकिन आपको लगता है कि बचे हुए फाइनेंशियल ईयर में आपको लॉसेज हो सकते हैं, तो क्या माना जाएगा? तो ऐसा Interim Dividend फिर भी अगर आप पे कर देते हो तो माना जाएगा कि आपने कैपिटल में से पे किया, और ऐसी गलत गलत सी सलाह देने के लिए ऑडिटर और डायरेक्टर दोनों रिस्पॉन्सिबल माने जाएँगे। उसके बाद legal sorry liquid position, liquid यानी कि कंपनी के पास कैश या नियर कैश एसेट्स कितनी हैं। लिक्विड पोजीशन ऑफ कंपनी को भी ऑडिटर को ध्यान में रखना है कि क्या कंपनी के पास इतने फंड्स अभी अवेलेबल हैं कैश के फॉर्म में कि वो Interim Dividend को पे कर सकें। It means auditor को ये चेक करना है कि आप Interim Dividend अगर पे कर देते हो तो कंपनी की वर्किंग कैपिटल तो कम नहीं हो जाएगी, जिससे कंपनी इस फाइनेंशियल ईयर में अपनी लाइबिलिटीज़ को पे करने में कहीं अनेबल तो नहीं हो जाएगी। ये सब चेक करना ऑडिटर का काम है। उसके बाद फ्यूचर प्लान्स को भी ऑडिटर चेक करेगा। वो ये देखेगा कि कैपिटल एक्सपेंडिचर इसी फ्यूचर पीरियड में कितने होने वाले हैं। आपने किसी लोन को अगर पे करना है तो इस सिचुएशन में कैश पे करने, कैश अगर पे कर देंगे हम dividend के फॉर्म में तो ऐसा करना कंपनी के लिए उचित नहीं होगा, ये भी ऑडिटर को चेक करना है। किसी कंपनी की पास्ट हिस्ट्री को चेक करना है, यानी कि क्या कोई कंपनी पिछले कुछ सालों में कॉन्टीन्यूस लगातार बेसिस पे क्या Interim Dividend देती आ रही है। अगर कोई कंपनी देती आ रही है और अगर इस साल कंपनी नहीं देती है, किसी एक साल नहीं देती, तो इससे उस कंपनी की गुडविल, उसकी ख्याति अफेक्ट होगी, जिसका अब आप फाइनल dividend चाहे ना दो, वो आपको पता है कि डायरेक्टर्स डिक्लेयर करते हैं एजीएम में, अभी नहीं दिया तो टू मंथ्स के बाद दे देंगे। लेकिन अगर कोई कंपनी हर साल Interim Dividend देती है और एक साल नहीं देती तो इसका इफ़ेक्ट आएगा कि अचानक से मार्केट में उस कंपनी की रेपुटेशन डाउन होनी स्टार्ट हो जाएगी, गुडविल कम होनी स्टार्ट हो जाएगी, और अगर गुडविल कम हो गई तो समझ लीजिए कि शेयर्स के प्राइसेस भी कम हो जाएँगी। ट्रेडिशन ऑफ अदर कंपनीज, भाई इंडस्ट्री में आपने पढ़ा हुआ industry is a group of firms, ठीक है। अब एक इंडस्ट्री के सभी फर्म्स Interim Dividend देती हैं, आपकी कंपनी नहीं दे रही, तो इससे भी आपकी कंपनी की गुडविल पे एडवर्स इफेक्ट आएगा। उसके बाद प्रपोज्ड रेट, यानी कि आप कितनी दर से यानी कि कितनी दर से आप Interim Dividend पे करेंगे। अब आपको दर का भी ध्यान रखना है, कितनी दर से देना है। मुझे कुछ बताएंगे आप इसके बारे में? प्रपोज्ड यानी कि जो आपके दो तरह के dividend की मैंने बात की, इंटरिम और फाइनल। फाइनल dividend हमेशा आपका ज़्यादा होता है, इंटरिम कम होता है। तो प्रपोज्ड रेट यानी कि प्रस्तावित दर हमेशा फाइनल dividend से कम होनी चाहिए। अगर आप इंटरिम ज़्यादा दे देते हो, फाइनल ज़्यादा दे देते हो, तो भी आपकी कंपनी के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा, क्योंकि मेन कौन से dividend है? फाइनल dividend. ठीक है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, interim dividend rate should be less than rate of final dividend. ठीक है बच्चे, उसके बाद ऑडिटर और Interim Dividend का क्या रिलेशन है, यानी कि जब भी वो ऑडिटिंग करेगा Interim Dividend की तो उसे क्या-क्या चेक करना है। सबसे पहले आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, फिर कंपनी के फाइनल Accounts, उसके बाद क्या कंपनी ने इंटरिम के लिए रेजोल्यूशन पास किया है, क्या उसे मिनट बुक में लिखा गया है, Interim Dividend पे करने से कंपनी के वर्किंग कैपिटल पे उसकी लाइबिलिटीज़ पे क्या इफेक्ट आएगा, जब Interim Dividend इशू किया तो क्या शेयर होल्डर्स ने इसके लिए जो रिसीप्ट्स दिए उनके, उनको मैच किया गया है। तो ऑडिटर ये सब काम करेगा और फिर चेक करेगा कि Interim Dividend को डायरेक्टर्स ने ठीक तरीके से पे किया है या नहीं किया। उसके बाद है payment of dividend out of capital. बच्चे हमने पहले भी इस चैप्टर में बहुत बार ये चीज़ पढ़ी है कि कोई भी कंपनी जब dividend देगी तो वो किस में से देगी, वो अपने सिर्फ लाभों में से दे सकती है, पूंजी में से नहीं देगी। तो नॉर्मली कंपनी को dividend कैपिटल में से देना अलाउ नहीं होता। फिर भी अगर कोई कंपनी कैपिटल में से अपने dividend को पे कर रही है तो माना जाएगा कि कंपनी अपनी इच्छा से शेयर होल्डर्स द्वारा इन्वेस्ट किए गए अमाउंट को वापस कर रही है, क्योंकि लाभों में से देना है ना, आप लाभ में से तो नहीं दे रहे हो, आप पूंजी में से दे रहे हो, और पूंजी तो शेयर होल्डर्स ने लगाई थी बिजनेस को चलाने के लिए, ना कि उन्हीं को dividend के फॉर्म में वापस करने के लिए। ठीक है, तो, अ, कंपनी की एसेट्स कंपनी के कैपिटल को रिफ्लेक्ट करती हैं, लेकिन अगर हम कैपिटल में से ही पे कर देंगे तो ये तो गलत होगा कंपनी के लिए। एग्जाम्पल्स, जैसे किसी कंपनी ने किसी साल प्रॉफिट नहीं कमाए, कोई पुराने पिछले सालों के प्रॉफिट भी नहीं पड़े, फिर भी कंपनी dividend दे देती है। तो जब लाभ ही नहीं है तो फिर भी दे दिया, कहाँ से दिया? तो अंडरस्टूड है कि कंपनी ने कैपिटल में से दिया। सेकेंड पॉइंट, कंपनी के रेवेन्यू एक्सपेंसेस थे, आपने रेवेन्यू नहीं माना, आपने कैपिटल मान लिया। भाई जब आपने पी एंड एल में लिखा ही नहीं इस फाइनेंशियल ईयर के खर्चे, तो ऑब्वियसली खर्चे कम है तो प्रॉफिट हो गए, तब dividend डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो भी आउट ऑफ कैपिटल माना जाएगा। तीसरा, आपने एसेट्स की वैल्यू को ज़्यादा मान लिया। भाई जब एसेट्स की वैल्यू को ज़्यादा मान लिया तो आपके प्रॉफिट्स भी बढ़ गए, तो भी ये गलत है। उसके बाद अगर किसी कंपनी की लाइबिलिटीज़ को आप कम दिखा रहे हो, छुपा रहे हो, तब dividend दे रहे हो, तो ये भी कंपनी के लिए नेगेटिव इम्पैक्ट शो करेगा, क्योंकि माना जाएगा कि आप दायित्व पे नहीं कर रहे तो ऑब्वियसली आपके पास एसेट्स ज़्यादा हैं, कैश ज़्यादा है। जब कैश है तो आप कह दोगे लो जी हमने तो Interim Dividend भी दे दिया। अब एक यूनिवर्सल रूल, सर्वमान्य धारणा क्या है कि कोई भी कंपनी लाभांश तभी देगी जब कंपनी के पास प्रॉफिट है। अगर कोई कंपनी कैपिटल में से तब तक पे नहीं कर सकती जब तक वो कंपनी वाइंडिंग अप की कंडीशन में ना हो, यानी कि कोई कंपनी कैपिटल को रेज करती है शेयर्स को इशू करके, लेकिन वो तो बिजनेस को चलाने के लिए रेज करती है ना, dividend के लिए तो रेज नहीं करती। जब शेयर होल्डर्स dividend को ले रहे हैं, अब शेयर होल्डर्स को तो नहीं पता ना, वो तो डायरेक्टर्स को पता है कि कहाँ से पे किया जा रहा है। इस कंडीशन में वो मानेंगे कि कंपनी उनकी कैपिटल ही उन्हें वापस कर रही है, अगर उन्हें बता दिया जाता है तो। ठीक है, कंपनी उनकी लगाई गई पूंजी पर ब्याज सॉरी प्रॉफिट अर्न करती है। ठीक है, तो इन प्रॉफिट्स को पर्टिकुलर फंड्स के फॉर्म में कंपनी कैसे यूटिलाइज कर रही है। कंपनी अगर प्रॉफिट्स में से पे कर रही है तो कंपनी के लिए बेनिफिशियल है, और अगर कंपनी कैपिटल में से पे कर रही है तो एक टाइम के बाद कंपनी इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो जाएगी और कंपनी का वाइंड अप स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद है स्टैट्यूटरी Provisions, यानी कि वैधानिक प्रावधान भी हैं लाभांश के वितरण के लिए। सेक्शन 123 सेज कि कोई भी कंपनी बहुत अलग-अलग तरह के सोर्सेज, साधनों में से, स्रोतों में से लाभांश का वितरण कर सकती है। सेक्शन 123 के अकॉर्डिंग कोई भी कंपनी अपने प्रॉफिट्स या फंड्स में से, कौन से फंड जो सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट ने बनाए हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ dividend के लिए, अभी हमने ऊपर पढ़ा, यानी कि कल पढ़ा था इससे पहले वाले वीडियो में, that was investor education and protection fund, ये भी तो केंद्र सरकार ने बनाया था। कोई भी कंपनी या तो इस फंड में से डिस्ट्रीब्यूशन करेगी dividend का, या फिर अपने प्रेजेंट प्रॉफिट्स या कोई लास्ट एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स हैं तो उन्हीं में से dividend को पे किया जा सकता है। अगर किसी और सोर्स से आप dividend पे कर रहे हो तो उसको इलीगल माना जाएगा। कोई कंपनी आउट ऑफ कैपिटल कर रही हो that would be that would be illegal. ठीक है, रीजंस फॉर प्रोहिबिटिंग यानी कि रोकने के कारण, पहला एक तो इलीगल होता है भाई, अवैध है। सेक्शन 66 के अकॉर्डिंग कोई भी कंपनी सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन के बिना अपने कैपिटल को रिड्यूस नहीं कर सकती, इसीलिए पूंजी में से लाभांश का वितरण करना इलीगल है, अवैध है। दूसरा डेंजर, भाई डेंजर ही हो जाएगा क्योंकि कंपनी की एसेट्स, कंपनी के क्रेडिटर्स के लिए एक एश्योरेंस होता है कि उनको मिल जाएगा, लेकिन अगर उसी एसेट्स में से हम सिर्फ शेयर होल्डर्स का ही भला कर रहे हैं तो उनका पैसा उन्हें वापस मिल गया, लेकिन क्रेडिटर्स के लिए रिस्क हो जाएगा। थर्ड पॉइंट, प्रोहिबिशन, निषेध।
Rule number 94 of table A, इसने कहा था कि पूंजी में से लाभांश दिया ही नहीं जा सकता। अगर कोई कंपनी के आर्टिकल्स ऐसा करने का अधिकार दे भी देते हैं तो ये तो वॉइड है, ये तो पूरी तरह से निषेध है कि आप पूंजी में से कभी भी लाभांश नहीं दोगे। और अगर कंपनी के ऊपर ऐसी कंडीशन आ जाती है तो उस कंपनी का वाइंड अप स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद लाइबिलिटी, दायित्व क्या बनता है? आपने dividend के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जो कुछ भी कंपनीज एक्ट में प्रावधान पड़े हैं उसके अकॉर्डिंग, जो प्रतिबंध पड़े हैं उनके अकॉर्डिंग कोई भी कंपनी dividend पे करने के लिए तो लाइबल है, लेकिन कैपिटल में से नहीं। इस तरह की सिचुएशन में क्या करना है, कंपनी के डायरेक्टर्स को कंपनी में टोटल अमाउंट डिपॉजिट करना है। अगर कंपनी ने गलती से कैपिटल में से पे कर दिया है तो कंपनी के डायरेक्टर्स ऐसे पैसे को कंपनी में वापस कर देंगे। कैसे? फाइव परसेंट इंटरेस्ट के साथ। ठीक है बच्चे, तो कंपनी के डायरेक्टर्स ने अगर गलती से कोई dividend कैपिटल में से पे कर दिया है तो डायरेक्टर्स को फाइव परसेंट इंटरेस्ट के साथ ऐसे अमाउंट को वापस करना होगा। और अगर शेयर होल्डर्स ने ले लिया है dividend तो शेयर होल्डर्स को भी वो सारा dividend का अमाउंट वापस करना होगा। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। तो I think आपको सबसे इजी Interim Dividend ही लगा होगा, आपने ये पहले भी पढ़ा हुआ है। स्टूडेंट्स, आप प्लीज़ इस चैप्टर को पढ़िए और इसके रिगार्डिंग आपको कोई प्रॉब्लम्स हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching. आपका यहाँ पे ये चैप्टर कंप्लीट होता है।